नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूँ एक जन्म कुंडली के साथ में। ये एक बालक की जन्म कुंडली है। लगभग लगभग इनकी उम्र जो है 15-16 साल के आसपास की उम्र है इनकी। इनके घर वालों ने इनकी डेट ऑफ बर्थ मेरे पास भेजी, उसके आधार पे इस जन्म कुंडली का विश्लेषण यहाँ पर मैं करूँगा। एक चीज़ आपको जानकारी देना चाहूँगा, कल बृहस्पतिवार है, गुरुवार, कल की डेट में बहुत सब लगभग ज़्यादातर लोगों को पता है कि गुरुवार को मैं निःशुल्क कुंडली विश्लेषण देखता हूं। एक कार्यक्रम होता है दोपहर में 2 बजे लाइव का, यूट्यूब पे। लाइव में अपने कमेंट करके अपनी जन्म कुंडली वहां पर भी आप दिखवा सकते हैं। कल दोपहर 2 बजे आना मत भूलिएगा, आपकी जन्म कुंडली विश्लेषण करने के लिए मैं लाइव रहूंगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इनका डेट ऑफ बर्थ आप सभी नोट कर लीजिए और इनकी जन्म कुंडली खोल लीजिए। फिर कैसे जन्म कुंडली देखी जाती है, कुछ सीखने को मिलेगा और कुछ सिखाने को मिलेगा। 24 फरवरी 2004, समय अगर कहें दोपहर में एक बज के चौबीस मिनट। जन्म स्थान की अगर बात करें, दिल्ली का जन्म है इनका। इनके कुछ प्रश्न हैं, उसमें से पहला प्रश्न इनका अगर देख लें, इन्होंने पूछा है कि बच्चे की जन्म कुंडली कैसे है, कैसे ग्रह हैं उसके। चलिए देखते हैं ग्रहों की स्थिति क्या बनती है। मिथुन लगन की पत्रिका है, वैसे भी मिथुन लगन की पत्रिका है और लग्नेश अगर देखा जाए बुध बनेगा, बुध भाग्य भाव में बैठा है। भाग्य का अधिपति अगर देखा जाए शनि बनेगा, शनि लगन में बैठा है। बुध अगर कहा जाए घनिष्ठा नक्षत्र के चौथे चरण में, घनिष्ठा नक्षत्र किसका? मंगल का नक्षत्र, बेहद भाग्यशाली बच्चा। एक बात, शनि भाग्य का मालिक लगन में, अपने आप में भाग्य को बढ़ाने वाला, लगन मतलब उसका शरीर, भाग्य मतलब बुध, बुध भाग्य में गया और लग्नेश जहां पर भी बैठता है उस भाव से संबंधित चीजों को बढ़ाता है। देखिए इस जन्म पत्रिका में तृतीय भाव, तीसरा भाव जिसे हम लोग कहते हैं साहस का भाव, साहस के भाव में अगर देखा जाए देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं 21 डिग्री 13 कला पे पूरा फाल्गुनी नक्षत्र के तीसरे चरण में, और जो कि वक्री हैं। देवगुरु बृहस्पति जन्म पत्रिका में अगर कहा जाए वक्री हैं। सिंह राशि अग्नि तत्व की राशि जो कि कफ इत्यादि चीजों को दिखाता है, खांसी को दिखाता है। बच्चे को कहीं ना कहीं कफ की समस्या और खांसी की समस्या समय समय पर उत्पन्न होगी। पंचम भाव में अगर देखा जाए केतु बैठे हैं विशाखा नक्षत्र के पहले चरण में। विशाखा नक्षत्र किसका? देवगुरु बृहस्पति का नक्षत्र। देवगुरु बृहस्पति अगर देखें दसम के स्वामी, सप्तम के स्वामी हो के तृतीय भाव में।
ऐसे में भी कहा जाएगा केतु बली है। जन्म कुंडली में भाग्य भाव में सूर्य का होना, और ये जन्म पत्रिका में अगर कहा जाए सूर्य इनके तृतीय के स्वामी होके भाग्य में बैठे हैं और सप्तम दृष्टि से ला अपने भाव पे दृष्टि डाल रहे हैं। सूर्य अगर देखें तो ये कहा जाएगा पूर्ण रूप से बली अवस्था में बुध के साथ, लगन के मालिक के साथ बैठा होना और भाग्य का और लगन का आपस में राशि का परिवर्तन होना, ये ग्रहों की पावर को बेहद उसने बढ़ा दिया। एक बात, शुक्र चंद्रमा, एक चीज समझ लीजिए, शुक्र और चंद्रमा जब भी युति करते हैं तो जातक को कम मेहनत में ज्यादा लाभ देते हैं, अगर अच्छी अवस्था में है तो। इनकी जैसे अच्छी अवस्था में, अवस्था भी मैं समझाऊंगा। शुक्र अगर कहा जाए धन है, शुक्र अगर कहा जाए महिला, अगर महिला है तो पुरुष, या पुरुष है तो महिला का आकर्षण है। शुक्र अगर कहा जाए जीवन का सौंदर्य है, सभी प्रकार के सुख हैं सुख शुक्र। और चंद्रमा इस जन्म पत्रिका में अगर देखा जाए धन के मालिक होके दसम भाव में है, जो कि इनके सुखों को बढ़ाएंगे शुक्र के साथ मिलके। लाभ भाव में मंगल और राहु, मंगल राहु क्या है? मंगल राहु की युति ये दिखाती है कि बच्चा अपने घर में सबसे बड़ा होगा। मंगल राहु की ये युति ये दिखाती है कि बच्चे का विवाह जो है लेट होगा। एक बात, मंगल राहु की युति ये दिखाती है कि बच्चे को पेट से संबंधित समस्या होगी। मंगल राहु की युति ये दिखाती है कि व्यक्ति बच्चे का 18वां साल और 20वां साल उस समय पे पढ़ाई से संबंधित चीजों में समस्या आएगी। ये मंगल राहु की युति दिखाती है। अब बात हुई ग्रहों की। अब इनके प्रश्नों को ले लेते हैं एक एक करके, समझने की कोशिश करिएगा। देखिए, इन्होंने लिखा है कि बारहवीं ट्वेल्व ये पास कर चुका है, साइंस साइड से है, किस फील्ड में अच्छा रहेगा। देखिए, अगर मैं बात करूं कि बारहवीं जो है ये पढ़ाई कर पूरी कर चुके हैं। शिक्षा का मालिक अगर देखा जाए शुक्र है। शुक्र अगर देखा जाए दसम भाव में चंद्रमा के साथ 24 डिग्री 18 कला पे अपने ही घर का। 24 डिग्री क्या वृद्ध हो गया? 24 डिग्री क्या मृत हो गया? बिल्कुल नहीं ऐसा। शुक्र को 28 डिग्री पे परम उच्च का माना जाता है। शुक्र को चंद्रमा मन कहलाता है और कहीं ना कहीं मन और शुक्र का एक साथ होना और अपने घर का होना। चंद्रमा देखा जाए बुध के नक्षत्र में, रेवती नक्षत्र बुध का नक्षत्र, चौथे चरण में, ऐसे में कहा जाएगा कि ये शुक्र इतना बली है और चंद्रमा के साथ मिलने के कारण उसके अंदर चार गुना बल बढ़ गया। जैसे हम लोग कहते नहीं कि वक्री ग्रह है तो उसके अंदर चार गुना बल ज्यादा हो जाता है, लेकिन इसके अंदर चार गुना बल बढ़ गया। ऐसे में कहा जाएगा बच्चा मंगल और राहु की जो पीड़ा शिक्षा से संबंधित चीजों में झेल रहा है, मंगल राहु की पीड़ा जो शिक्षा से संबंधित चीजों में झेल रहा है, वहीं उच्च शिक्षा की बात करें, इसके साथ में आपको इसको भी देखना। ऐसा नहीं समझिए कि केवल उच्च शिक्षा के लिए सीधे आप इसको देखेंगे, उच्च शिक्षा के लिए ये भी देखेंगे और ये भी देखेंगे। उच्च शिक्षा की अगर बात करें तो दोनों का राशि का परिवर्तन होना, शुक्र का बलि होना और देवगुरु बृहस्पति की नौम दृष्टि मंगल और राहु पे पड़ना। मंगल क्या है? खून है। मंगल क्या है? सर्जरी है। राहु क्या है? सर्जरी है। यहां से आप समझ गए होंगे। इसको आप जो है डॉक्टर की पेशा में डालिए, ठीक है, चिकित्सिक, चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत बेहद अच्छा करेगा। देवगुरु बृहस्पति उसके कारक हैं, शुक्र उसके कारक कहलाते हैं। शुक्र अगर कहा जाए दवाइयों के कारक हैं, देवगुरु बृहस्पति अगर कहा जाए तो इससे संबंधित चीजों को दिखाते हैं। चंद्रमा मन कहलाता है और पाप कत्री योग में चंद्रमा बैठा है। एक चीज ध्यान रखिएगा, जिस व्यक्ति का चंद्रमा पीड़ित नहीं है, चंद्रमा बली है, वो अच्छे स्तर का, अच्छे स्तर का अगर कहा जाए डॉक्टर नहीं बन सकता। डॉक्टर बनने के लिए अगर कहा जाए द्वादश, द्वादश का मतलब हो गया हॉस्पिटल, हॉस्पिटल का विचार किया जाता है द्वादश से। पंचम भाव का स्वामी, द्वादश का स्वामी अगर कहा जाए शुक्र बनेगा। शुक्र सामान्य सी बात है, शुक्र अगर कहा जाए तो ये कहा जाएगा कि द्वादश से हॉस्पिटल से संबंध, शुक्र का शिक्षा से संबंध, शुक्र का चंद्रमा अगर कहा जाए मन है, शुक्र की सप्तम दृष्टि सुख पे, चंद्रमा अगर कहा जाए धन का कारक है। ध्यान से समझ, समझते चलिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट मैं पॉइंट बता रहा हूं। देवगुरु बृहस्पति अगर कहा जाए लाभ है, देवगुरु बृहस्पति की नौम दृष्टि सबसे अच्छी कही है, कही गई है। नौम दृष्टि से मंगल और राहु को देव देव देवगुरु बृहस्पति देख रहे हैं, ऐसे में कहा जाएगा इस दिशा में आप भेजिए और इसी दिशा में वो जाएगा। डॉक्टर का पेशा या दवाइयों से संबंधित काम इसके लिए सबसे अच्छा है। इसके बाद आपने पूछा है इसमें सरकारी नौकरी के कोई योग हैं। देखिए सरकारी नौकरी का अगर बात करें, सबसे पहले शुक्र और चंद्रमा। शुक्र अगर कहा जाए स्वतंत्र काम करने में ज्यादा इच्छा व्यक्ति की रखता है। दूसरा राहु अगर कहा जाए स्वतंत्र ग्रह है राहु। मंगल अगर कहा जाए सप्तम दृष्टि से इनके जो है पद को देख रहा है और नवम दृष्टि से अगर अष्टम दृष्टि से अगर कहा जाए तो सरकारी नौकरी को देख रहा है और अपने भाव को देख रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि सरकारी नौकरी मिल जाएगी। सूर्य अगर कहा जाए शतमिशा नक्षत्र में दो डिग्री पे और 11 डिग्री सात कला पे, शतमिशा नक्षत्र किसका? राहु का नक्षत्र। राहु इनकी जन्म पत्रिका में लाभ भाव में है, बेहद अच्छा संकेत है ये। लेकिन ये इसका संकेत नहीं कहा जाएगा कि 11 डिग्री पे राहु सूर्य आ गए तो पूर्ण रूप से बली हो गए तो आपको सरकारी नौकरी मिल जाएगी। ये बच्चा व्यवसाय करेगा ही करेगा। व्यवसाय का मालिक अगर देखा जाए तो आपस में राशि का परिवर्तन करके बैठा है, लगन के अत्यधिक नजदीक है, और नवमांश में अगर बुध की स्थितियां अगर देखी जाए तो मंगल के नवमांश में है, और मंगल अगर देखा जाए तो लाभ भाव में है। एक बात, चंद्रमा से अगर बुध देखा जाए द्वादश में है, चंद्रमा से अगर देखा जाए गुरु जो है छठे भाव में है, एक दुर्योग बनता है, उसमें कोई दो राय नहीं, एक दुर्योग बनता है कि चंद्रमा से छठे भाव में एक देवगुरु बृहस्पति का जाना। लेकिन वहीं पे एक काट भी इसकी समझ लीजिए, जब भी राहु की गुरु के ऊपर दृष्टि पड़ जाएगी, जब भी राहु की गुरु के ऊपर गुरु की राहु की दृष्टि पड़ जाएगी तो ऐसे में कहा जाएगा उस स्थान से संबंधित चीजों में वो कहा नहीं जाता कि देवगुरु बृहस्पति हानि करोत, जहां भी बैठेगा उस जगह की हानि करेगा। लेकिन जब भी राहु की दृष्टि पड़ जाए तो उसके अंदर इतनी तथा आ जाती है कि उस जगहों की हानि जो है वो नहीं कर पाएगा या ना के बराबर करेगा। आप जो है व्यवसाय करेगा ये, उसके साथ में शुक्र चंद्रमा है, शुरुआती दौर में नौकरी करेगा। इसके बाद आपने पूछा है वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। विवाह का अधिपति अगर देखा जाए देवगुरु बृहस्पति अपने भाव पे दृष्टि, सूर्य अगर कहा जाए सप्तम दृष्टि से गुरु को देखेगा, शुक्र अगर कहा जाए विवाह का कारक है चंद्रमा के साथ है। राहु की यहां तक अच्छा है, यहां तक अच्छा ये कहा जाएगा जो भी जीवन साथी होगा इस आ, वो भी अच्छा कमाने वाला होगा। और कहीं ना कहीं राहु की नवम दृष्टि अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं ये वाद विवाद को दिखाता है कि आप ऐसे काम मत करिए। बात समझिएगा, राहु की नवम दृष्टि सप्तम भाव पे पड़ेगी, सप्तम भाव का स्वामी अगर कहा जाए देवगुरु बृहस्पति बनेंगे, देवगुरु बृहस्पति अगर कहा जाए राहु की पंचम दृष्टि और देवगुरु बृहस्पति की नवम दृष्टि एक दूसरे पे पड़ना, दोनों की अगर कहा जाए नवम और पंचम दृष्टि पड़ना, जीवन साथी हरदम आपको एडवाइस करते रहिएगा। मंगल और राहु के कारण जो व्यक्ति जो है अनर्गल धन कमाएगा, अनर्गल चीजों से धन कमाएगा, जीवन साथी हरदम मना करता रहेगा कि इस माध्यम से धन कमाना अच्छा नहीं है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि चोरी डकैती करेगा, मैं ऐसा जरूर कहूंगा कि जैसे आज के ज़माने में चलता है कि दो रुपए की चीज तीन रुपए या चार रुपए में, फिर भी ये देवगुरु बृहस्पति मना करेगा, मतलब इनकी पत्नी मना करेंगी। एक बात, शुक्र चंद्रमा का योग दसम भाव में, अच्छा एक चीज का ध्यान रखिएगा, जिन लोगों का स्वग्रही अगर शुक्र है, स्वग्रही अगर शुक्र है और शुक्र अगर कहा जाए 20 डिग्री से लेके 29 डिग्री के बीच में है, ऐसे लोगों का भाग्योदय विवाह के उपरांत होता है। लगा लीजिएगा, जन्म पत्रिका में लगा लीजिएगा, देख लीजिएगा, आपको परिणाम मिलेंगे। एक चीज, इसके बाद इनका प्रश्न जो है इन्होंने किया है, किसी प्रकार की विवाह से संबंधित ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और इसका विवाह जो है 27 वर्ष या 28 वर्ष की आयु में इनका विवाह होगा। आयु में कोई दोष तो नहीं। देखिए महाराज, इसमें अगर देखा जाए आयु से संबंधित दोष, मुझे ऐसा कोई मार्केस मौजूदा समय में नहीं दिखाई दे रहा। शुक्र की महादशा चल रही है, ठीक है, ऐसा कोई दोष आयु से संबंधित नहीं है। कुछ ऐसे तथ्य होते हैं जो आयु से संबंधित चीज़ों को चीज़ों को देखने के लिए देखे जाते हैं, लेकिन मैं सोशल प्लेटफॉर्म पे वो चीज़ नहीं बता पाऊंगा। एक उदाहरण जरूर देख दूंगा जो लोग सीख रहे हैं। जब भी शनि, चंद्रमा और लग्नेश का संबंध बनेगा गोचर में, ठीक है, और दशा भी अगर इशारा कर देती है तो कहीं ना कहीं आयु का हनन होता है। जो लोग सीख रहे हैं मैं उनके लिए बताया, एक मैंने इशारा दिया। इस जन्म पत्रिका के हिसाब से किसी प्रकार का आयु से संबंधित चीजें के बारे में आप डरने की आवश्यकता नहीं है। जैमिनी सिद्धांत से भी अगर देखा जाए तो भी डरने की आवश्यकता नहीं है और वैदिक सिद्धांत से अगर देखा जाए तो भी डरने की आवश्यकता नहीं है। अब आपने पूछे हैं कुछ प्रश्न, आ, अब आपने पूछा है, बाकी अपने हिसाब से आप बता दीजिए आचार्य जी, और माता पिता की सेवा करेगा कि नहीं करेगा। देखिए माता पिता का स्वामी कौन है? शनि है। बुध के साथ राशि का परिवर्तन करके बैठा है। बुध क्या है? मन है। बुध क्या है? बुद्धि है। सूर्य अगर कहा जाए शतभिषा नक्षत्र के दूसरे चरण में, जो कि राहु का नक्षत्र कहलाएगा, कहां जाएगा बच्चा भाई? पिता के कारण जो है व्यक्ति जीवन में तरक्की करेगा, कहीं नहीं जाएगा। बुध मन है और बुध शरीर है। शनि अगर कहा जाए घर है, शनि अगर लगन में बैठा है, ऐसे बच्चे माँ बाप की सेवा तो करते करते हैं, उसमें किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं है। और जो भी उसका जीवन साथी होगा वो भी सेवा करेगा। जीवन साथी गुरु है। गुरु जन्म पत्रिका में अगर देखा जाए वक्री है। गुरु की पंचम दृष्टि अगर देखा जाए तो ये कहा जाएगा इनके पिता पे पड़ रही है, इनके पिता पे। ससुराल अगर देखा जाए तो शनि बनेगा, हालांकि ससुराल बहुत लंबा खिंच जाएगा इनके ससुराल पे। अब कुछ योग और, और चीजों पे हम बात कर लेते हैं, जीवन में कितना सक्सेस होगा। देखिए जन्म कुंडली में अगर देखा जाए शनि पूर्ण रूप से बली अवस्था में, भाग्य का स्वामी होकर लगन में बैठना, पूर्ण रूप से बली अवस्था में, दसम दसम दृष्टि अगर कहा जाए शुक्र पे डालना और एक ऐसे ग्रह पे डालना जो कि पूर्ण रूप से बली है, अपने घर का है और चंद्रमा को साथ लेके बैठा है। चंद्रमा क्या है? मन है। शुक्र क्या है? धन है। और शनि क्या है? कर्म है। शनि क्या है? ऊंचाइयों तक पहुंचाने वाला ग्रह है। ऐसे में कहा जाएगा ये शनि बेहद बली है, जीवन में सभी प्रकार के सुखों को दिखाता है। विदेश से संबंधित अगर चीजें कही जाएं, देखिए, आप लोग सीख रहे हैं, ठीक है, और जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हो वो भी ये देखेंगे कि शुक्र जो है अगर देखा जाए दसम भाव में बैठा है बलि अवस्था में, मतलब ये व्यक्ति जो है विदेश से संबंधित काम करेगा, यही ना कहेंगे आप, ऐसा नहीं है। देखिए, जब भी शुक्र और चंद्रमा एक साथ बैठ जाए दसम भाव में, मान लीजिए यही जन्म पत्रिका मिथुन लगन की पत्रिका है, दसम भाव में बैठे चंद्रमा और शुक्र, शुक्र क्या है? घर है, परिवार है, इत्यादि चीजें। चंद्रमा क्या है? मन है। अब यह कहा जाएगा सप्तम दृष्टि से जो है ये घर परिवार को देखेगा, घर परिवार को देखेगा, जातक का जाने का मन ही नहीं करेगा। वो ही कहेगा कि मैं देश में ही रह के देशवासियों की सेवा करूंगा, और कहीं ना कहीं देश में रहना बेहद अच्छा कहलाएगा। इसका अधिपति अगर देखें, जो घर का मालिक है या देश का मालिक है वो बुध है, और बुध का राशि का परिवर्तन होना शनि के साथ एक संबंध बनना चतुर्थ भाव से नवे भाव का और लगन का, अपने आप में विशेष राजयोग। ऐसे लोग घर से दूर जाके सफलता नहीं पाते, घर ही के पास सफलता पाते हैं, और सफलता पाने में मेन हकदार इनके पिता, उसके बाद इनकी माता। ऐसा सामान्य सी बात है, माता पिता सबके जीवन में सफलता को दिखाते हैं, लेकिन सबके जन्म कुंडली में ऐसे योग नहीं बनते हैं। जैसे योग इसमें बन रहे हैं कि व्यक्ति जो है किसी की पूजा ना करें, सुबह शाम माता पिता का आशीर्वाद लें, और माता पिता या खासकर पिता जिस राह में चलने को कहें उस राह में बढ़ जाए, व्यक्ति अपने आप सफलता पाता रहेगा। और ये सफलता वाली कुंडली है, बेहद धनी और बेहद सफलता, नाम इत्यादि चीजों को दिखाता है। बाकी घूमना टहलना अलग हो गया, क्योंकि शुक्र की राशि चंद्रमा अगर देखा जाए जो है दसम भाव में बैठे हैं, जातक जो है कई बार विदेश घूमने पर, घूमने टहलने से संबंधित चीजों के लिए जाएगा। मंगल राहु अगर देखा जाए पूर्ण रूप से बली अवस्था में, फिर से मैं कहूंगा पत्नी डांटेगी, ये क्यों कर रहे हैं आप, क्यों ऐसा धन कमा रहे हैं, पत्नी डांटेगी, जैसा मैंने सुबह बताया। अब यहां से एक तर्क तो सामान्य हो गया कि व्यक्ति बेहद धनी होगा और अच्छा धन जीवन में कमाएगा, बेहद धनी होगा और अच्छा धन जीवन में कमाएगा। इस तरीके से कुछ योग मैंने बताया आपको जन्म कुंडली से संबंधित। उम्मीद करता हूं जितना मुझे दिखाई दिया मैंने आपको सारी चीजें बताई, और अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। परमात्मा आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। जाते जाते फिर से एक बार मैं, मैं कहना चाहूँगा, कल दोपहर दो बजे लाइव का कार्यक्रम रहेगा यूट्यूब पे, वहाँ पर आके जो है अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करा सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, नमस्कार।